अमोल पालेकर की कहानी है। जी हाँ, सत्तर और अस्सी के दशक के एक्टर और डायरेक्टर अमोल पालेकर आज उन्यासी साल के हो चुके हैं। 24 नवंबर 1944 के दिन मुंबई में जन्मे अमोल पालेकर ऑफ बीट फ़िल्मों के स्टार कहे जाते हैं और अपने शांत और सहज अभिनय से उन्होंने हमेशा ही लोगों का दिल जीता है। उनके बोलने की स्टाइल, कॉमेडी करने का ढंग और इमोशनल करने का अंदाज भी अनोखा था। अमोल पालेकर सिचुएशनल कॉमेडी के लिए बहुत मशहूर थे। उन्होंने अभिनय की दुनिया में कदम रखने से पहले थिएटर की दुनिया में भी अपनी किस्मत आजमाई थी। आज हम आपको उन्हीं की कहानी सुनाने जा रहे हैं।
बॉलीवुड की बोलती खबरों से लेकर पुराने सितारों के राज खोलती कहानियों तक, बात दुनिया के रहस्यों की हो या हैरान करने वाली घटनाओं की, यूट्यूब का सबसे रंग बिरंगा कंटेंट मेरे साथ सिर्फ Ujjawal Trivedi टॉक्स पर।
अमोल पालेकर ने मुंबई के मशहूर college J J school of arts से बतौर आर्टिस्ट अपने करियर की शुरुआत की। कॉलेज के दिनों में वो पेंटर भी रहे हैं। अमोल पालेकर ने J J school of fine arts में एडमिशन लिया तो खर्च चलाने के लिए टाइपिंग सिखाने लगे। ग्रेजुएशन के बाद उन्होंने कुछ एड एजेंसीज में भी काम किया और उसके बाद बैंक में क्लर्क की नौकरी भी लगी। उस जमाने में वो दिन में बैंक में काम किया करते थे और रात में पेंटिंग किया करते थे। अमोल पालेकर की ज़िंदगी के कई पहलू हैं। उनके मुताबिक वो एक्टर तो इत्तेफाकन बन गए, प्रोड्यूसर मजबूरी में बने और हाँ, डायरेक्शन उन्होंने अपनी मर्ज़ी से किया, लेकिन दिल से वो आज भी एक पेंटर ही हैं। यहाँ तक कि एक्टिंग और डायरेक्शन में भी वो हर चीज़ को एक पेंटर की नज़र से ही देखते हैं। उन्नीस सौ सड़सठ में अमोल की पेंटिंग्स को किसी गैलरी ने एग्जीबिशन के लिए स्वीकार नहीं किया था। तब मशहूर पेंटर के एच आरा ने अमोल पालेकर की न सिर्फ़ पेंटिंग्स की तारीफ़ कर दी, बल्कि ताज आर्ट गैलरी में अपनी डेट्स उन्होंने अमोल पालेकर को दे दी। लेकिन अमोल उस समय बैंक की नौकरी में प्रोबेशन पर थे, इसीलिए एग्जीबिशन में जाने की इजाज़त उन्हें नहीं मिली। 2014 से उनके चित्रों की एग्जीबिशन अहमदाबाद, दिल्ली और मुंबई के अलावा अमेरिका में भी लग चुकी है। अमोल पालेकर अपनी पेंटिंग्स बेचकर होने वाली कमाई को सोशल कॉज के लिए डोनेट कर देते हैं। 1971 में अपने करियर की शुरुआत करने वाले अमोल पालेकर ने बॉलीवुड में करीब डेढ़ दशक तक काम किया। तकरीबन 40 फ़िल्मों में काम किया, लेकिन बतौर हीरो उन्हें सिर्फ़ एक बार फ़िल्म फेयर अवार्ड मिला। 1980 में यह अवार्ड उन्हें फ़िल्म गोलमाल के लिए दिया गया था। इसके अलावा जो उनकी मशहूर फ़िल्में रही हैं, वो हैं रजनीगंधा, जो कि 1974 में रिलीज़ हुई, घरौंदा 1976 में आई, छोटी सी बात 1975 में आई और गोलमाल उन्नीस में आई। ये फ़िल्में उनकी आज भी पहचान बनी हुई हैं और अगर इन सारी फ़िल्मों की बात करें तो छोटी सी बात जो फ़िल्म थी, वो एक लो बजट फ़िल्म थी जिसकी सफलता ने उस समय बॉलीवुड में एक बड़ी हलचल मचा दी थी। वैसे मैं आपको बता दूँ कि अमोल पालेकर के दो नाटक बैन हो चुके हैं। जी हाँ, अमोल पालेकर ने पहला नाटक उन्नीस सौ अड़सठ में किया था जिसका टाइटल था शांतता कोर्ट चालू आहे। और एक पहली मराठी फ़िल्म बाजी रावचा बेटा जो उन्नीस सौ उनहत्तर में आई और उनकी पहली हिंदी फ़िल्म 1974 में आई। असल में उन्नीस सौ बहत्तर में उन्होंने अपना थिएटर ग्रुप अनिकेत भी बनाया था। चलिए आपको बताते हैं अमोल पालेकर के उन दो नाटकों के बारे में जिन्हें बैन कर दिया गया था। अमोल पालेकर के दो नाटकों को अश्लीलता के आरोप में महाराष्ट्र सरकार ने बैन कर दिया था। इसके खिलाफ उन्होंने आवाज़ भी उठाई थी। 2016 में थिएटर सेंसरशिप के खिलाफ भी वो बोलते रहे। 2017 में सिनेमेटोग्राफी एक्ट की कुछ धाराओं को बदलने के लिए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक रिट पिटीशन तक दायर की थी और एक वक्त ऐसा भी था जब वो सेंसर बोर्ड की सेंसरशिप के खिलाफ कोर्ट भी चले गए थे। एक निर्देशक के रूप में उन्होंने कई फ़िल्मों को डायरेक्ट करने के साथ साथ कुछ सीरियल्स का भी निर्देशन किया। अमोल पालेकर ने साल 1981 में मराठी फ़िल्म आकृत से डायरेक्शन में कदम रखा। उनकी बनाई पाँच फ़िल्मों को नेशनल अवार्ड मिले हैं। ये फ़िल्में हैं मराठी की बांगरवाड़ी, दायरा नाम की एक फीचर फ़िल्म, इसके अलावा कैरी, ध्यास पर्व और क्वेस्ट जो कि इंग्लिश फ़िल्म थी। उनकी लास्ट डायरेक्टेड हिंदी फ़िल्म पहेली रही है, जिसमें शाहरुख खान और रानी मुखर्जी थे। शाहरुख खान और रानी मुखर्जी की ये फ़िल्म पहेली बॉक्स ऑफ़िस पर तो कोई खास कमाल नहीं दिखा पाई, हालाँकि पहेली को ऑस्कर के लिए best foreign language film category में इंडियन एंट्री डिक्लेयर किया गया था, लेकिन ये फ़िल्म अवार्ड नहीं जीत पाई। उनकी आखिरी निर्देशित फ़िल्म साल 2011 में रिलीज़ हुई मराठी फ़िल्म धूसर थी। अमोल पालेकर बतौर कैरेक्टर आर्टिस्ट इस साल वेब सीरीज़ फर्जी और फ़िल्म गुलमोहर में भी दिखाई दिए थे। अगर पर्सनल लाइफ की बात करें तो अमोल पालेकर की पहली शादी संध्या गोखले से हुई थी, लेकिन 2001 में दोनों का तलाक हो गया। दोनों की शादी उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी और ये 32 सालों तक चली। तलाक के बाद 2001 में अमोल पालेकर ने चित्रा से शादी कर ली और आज की तारीख में अमोल पालेकर दो बेटियों के पिता भी हैं। उम्मीद है अमोल पालेकर के बारे में जानना आपको अच्छा लगा होगा। अगर आगे भी आप इस तरह पुराने भूले बिसरे चेहरों के बारे में जानकारी जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।